हेलो दोस्तो स्वागत है आपका अठली दिन नौलिश पर जैसा कि दोस्तो आपको थमनेल से पता चली रहा होगा कि आज का अमारा ये वीडियो बेहदी जरूर टोपिक सिबिल स्कोर के उपर है तो चलिए दोस्तो आपका समय बिना गवाए शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि आखिर दोस्तों सिबिल स्कोर क्या होता है में समझे तो किसी इंसान का चीडिक में तीनकों के यह नंबर होता है जो 300 से 920 तक का होता है दोस्तों किसी भी व्यक्ति को कंपनी सिबील स्कोर देने से पहले उस व्यक्ति के पूरे account को चेक करती हैं और सिब्ल्स को जारी करते हैं चलिए दोस्तों अब इसे यूँ समझते हैं आपका स्पेल स्काल आपके लिए हुए लॉन को चुकाने के आधार पर जारी किया जाता है जिस व्यक्ति ने लोन जल्दी चुकाया है और समय पर समय पर चुकाया है तो दोस्तों उस व्यक्ति का सिविल इस्कोर एक अच्छा स्केभल माना जाएगा और यहीं सिब्ल इस्कोर दोस्तों आपको अगली बार कोई भी लोन के विस एंदिया लेने में हैल्प करता है वेसे आपकी जानकरी के लिए बता दें दोस्तों, सिबिल का Clap के क्रेडिट इनफॉमेशन ब्यूरो इंडिया लिमिटेड होता है, अब दोस्तों जानते हैं सिबिल कैसे खराब होता जब आपने दोस्तो कोई लोन लिया है और उस लोन की एमाई समय पर नहीं चुकाई है तो इसका सीधा प्रवाव आपके सिबील स्कोर पर पड़ता है जिससे आपका सिबील स्कोर कम हो जाता है सबसे अच्छा सिबील इसकोर 900 के आसपास का माना जाता है जिस व्यक्ति का सिब जादा अच्छा होगा उसे लोन लेने में उतनी ही आसानी होगी अब चलिए दोस्तों आपको सिविल स्कॉर बढ़ाने के कुछ तरीके बता देते हैं आप अपने क्रेडिट कार्ड बिल का समय पर बुक्तान करें समय समय पर येमाई जमा करवाएं क्रेडिट कार्ड का के लिए आपका सिविल स्कॉर 650 के आसपास होना चाहिए परसनल लोन लेने के लिए आपका सिविल स्कॉर 700 से ज्यादा होना चाहिए गौल लोन लेने के लिए दोस्तों आपको किसी सिविल स्कॉर की आवश्यक्ता नहीं पड़ती है दोस्तों आप भी चाहूं तो अपना सि कर सकते हैं आई होब कि दोस्तों आपके लिए मेरे द्वारत दी गई जानकरी बेहदी फाइदे मन्द होगी अगर दोस्तों आपको मेरे द्वारत दी गई जानकरी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही जानकरी आपाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करन ना ना बुखले.